आठवीं स्कॉलरशिप के फुल कोर्स के वीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल Scholar Guide को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कीजिए ताकि हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अस्सलाम वालेकुम। जमात हश्तम की स्कॉलरशिप में हम देख रहे हैं ज़हनी आजमाइश और हमारा यूनिट नंबर पाँच है isharati zaban और इसमें ज़मनी जुज़ एक ही है, तसावीर, एदाद और हुरूफ़, और इस पर आठ फ़ीसद सवालात हमें पूछे जाते हैं। तो ये जो यूनिट है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस पर आठ फ़ीसद सवालात आते हैं और आसान भी है। देखते हैं क्या क्या बातें इसमें होती है और कौन सी बातें हमें जहन नशीन रखना चाहिए। मखसूस शख्स के अलावा हमारी ज़बान किसी और को समझ में ना आए, इसके लिए मखसूस अलामतें, अलामतों या इशारों का इस्तेमाल करके बोली जाने वाली ज़बान को isharati zaban कहते कहा जाता है। यानी ऐसी ज़बान जो किसी और के समझ में ना आए, हमें कुछ ख़ास अशख़ास को वो ज़बान समझानी होती है, उनके लिए हम इस ज़बान का इस्तेमाल करते हैं। आमतौर पे सिक्योरिटी सर्विसेज में इसका इस्तेमाल किया जाता है। isharati zaban का पैगाम समझना, पहचानना अक्लमंदी की एक कसौटी होती है जो अक्लमंद लोगों के समझ में आती है। जैसे एक कोडिंग लैंग्वेज होती है और इसको डिकोड करना होता है। isharati zaban में अलामात, अल्फाज, एदाद और अल्फाज की तरतीब मुख्तलिफ़ तरीक़ों से बनाई जाती है। isharati zaban के इस जुज़ू में अशकाल, एदाद और अल्फाज जैसे जुज़ू को शामिल किया गया है। हमारे सिलेबस में क्या क्या है? कुछ अशकाल दी जाएंगी, कुछ एदाद दिए जाएंगे और कुछ अल्फाज दिए जाएंगे। देखिए यहाँ पे तसावीर है, एदाद है और हुरूफ़ है। तो इस चैप्टर में हमें ये बातें जो है और भी जहन नशीन करनी है। इस सवाल को हल करते वक्त इस बात का ध्यान रखें कि अपनी ज़बान दूसरों को समझ में ना आए। इसके लिए अशकाल, अल्फाज और एदाद के दरमियान किसी दो का ताल्लुक जोड़कर isharati zaban तैयार की जाती है। इस रस्मुल ख़त को समझकर इसी की मदद से पूछे गए सवालात हल करना मुतवक्का होता है, जिसे जैसे अल्फाज के लिए एदाद या अलामतों का इस्तेमाल किया गया है। अल्फाज की तरतीब में आने वाले अल्फाज और एदाद या अलामतों की तरतीब वैसी ही हो ये ज़रूरी नहीं, यानी ये सीक्वेंस हर बार चेंज भी हो सकती है, हर मरतबा एक जैसी आएंगी ऐसा ज़रूरी नहीं। सवालात देखने के बाद में हमारे ये चीज़ें समझ में आएंगी। पहला सवाल है, दर्ज ज़ैल खानों में शक्लों की मुतबादिलात एदाद इस्तेमाल किए गए। देखिए यहाँ पे शक्लें दी गई हैं और उनके लिए एदाद दिए गए हैं और सवाल है इसके मुताबिक ये जो निशान है ये निशान ज़ाहिर करता है पाँच को, ज़रब, फिर ये गोल दायरा निशान ज़ाहिर करता है तीन को, फिर नफ़ी, फिर ये स्टार वाला निशान ज़ाहिर करता है चार को, फिर ज़रब, और फिर ये गोल निशान ज़ाहिर करता है तीन को, बराबर कितना। यानी हमको ये सीक्वेंस में जो निशान दिए गए हैं उसकी जगह ये एदाद रखने हैं और ये अलामतें लगानी है रियाजी की, और इसका हमको जवाब निकाल के ऑप्शन में ढूंढना है कि कौन सा ऑप्शन हमें मिलेगा। देखते हैं सबसे पहले हमें ये निशान दिया गया है पाँच वाला, तो हम सबसे पहले लेंगे पाँच। पाँच के बाद है ज़रब, और ज़रब के बाद में गोल निशान है यानी तीन वाला है, तीन, फिर नफ़ी, उसके बाद में फिर ये स्टार मार्क है, ये है चार, फिर ज़रब, और फिर ये गोल मार्क है, ये नहीं वापस तीन, तीन बराबर कितना। तो पाँच और तीन की ज़रब करेंगे, चार और तीन की ज़रब करेंगे और उनकी नफ़ी कर देंगे। पाँच तिया पंद्रह, तफरीक चार तिया बारह, पंद्रह में से बारह गए तो हमारे पास बचे तीन, और तीन के लिए जो निशान दिया गया है वो गोल दायरे का निशान है, तो ऑप्शन नंबर तीन का दायरा हम अच्छे तरीके से फिल करेंगे। देखिए यहाँ पे तीन के लिए ये गोल दायरे का निशान दिया गया है, तीन नहीं दिया गया है, ये और ये ऑप्शन नंबर है, तो ऑप्शन नंबर तीन का दायरा हमने अच्छे तरीके से फिल करे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम। एक isharati zaban में बकरी को मेमना कहा जाए, देखिए बकरी को क्या कहा गया, मेमना। गाय को बछड़ा कहा जाए, शेर को बछड़ा कहा जाए, तो घोड़े को क्या कहा जाएगा। आप गौर करेंगे तो आपको समझेगा, बकरी के बच्चे को मेमना कहा जाता है, गाय के बच्चे को बछड़ा कहा जाता है, शेर के बच्चे को भी बछड़ा कहा जाता है, यानी इनको इनके बच्चों के नाम से पुकारा जा रहा है। तो घोड़े को, घोड़े के बच्चे को क्या कहा जाता है, घोड़े के बच्चे को हम बछीरा कहते हैं, बछीरा। ऑप्शन नंबर दो है बछीरा। खच्चर जो है ये घोड़े का बच्चा नहीं है, गधा भी नहीं होता है और कट्टा भी नहीं होता है। यहाँ पे बछीरा जो है ये घोड़े का बच्चा कहलाता है, तो ऑप्शन नंबर दो का दायरा हम अच्छे तरीके से फिल करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक isharati zaban में सितार को सर तरा, सरतरार, पीला को पर, पर यर ला और मुल्क, मुल्क लफ्ज़ को मर लर्क कहा जाए तो नेक लफ्ज़ को किस तरह कहा जाएगा। देखिए यहाँ पे जो सितार वर्ड है, ये सितार को उसने क्या किया, सर यानी ये सीन को रे जोड़ दिया, सीन रे कर दिया, उसके बाद ये ते को भी रे जोड़ दिया, ते रे जोड़ दिया, और अलिफ और रे एज इट इज़ ऐसा ही रहा। तो पहला और दूसरे वर्ड को रे जोड़ा गया है। पीले में भी ऐसी है, पे को रे जोड़ा और ये को भी रे जोड़ा, और मुल्क में भी ऐसी करा उसने, मीम को रे जोड़ा और लाम को रे जोड़ा। तो यहाँ पे क्या लफ्ज़ आपको देखना है, नेक। नेक के लिए क्या बनेगा, तो न को क्या करेंगे, देखिए नेक के लिए क्या करेंगे हम, पहला नून है तो नून और रे लेंगे, दूसरा ये और रे है तो ये और रे लेंगे, और ये काफ ऐसे रहेगा। तो इस तरह का हमारे पास में न यर का पहला ही ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर एक का दायरा हम अच्छे तरीके से फिल करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट में भी हमको देखिए यहाँ पे हुर्फ दिए गए ए बी सी डी और उनके लिए इदाद जाहिर कर रहे हैं उसको एक दो तीन चार, और यहाँ पे एक सवाल दिया गया है, तो बी ज़रब ई तकसीम बी जमा ए जमा सी जमा डी बराबर कितना। तो ये एक्चुअली उर्दू में क्या होता है, इस तरह के जो सवाल आते हैं ना, ये हमें राइट से लेफ्ट की तरतीब में लिखे होते हैं और हमें जो रियाजी करना होता है वो लेफ्ट टू राइट की तरतीब में करना होता है। तो हम क्या करेंगे, इस सवाल को इधर से हल करेंगे लेफ्ट टू राइट। तो पहला क्या है, बी ज़रब ई, बी और ई के लिए देखते हैं, बी के लिए क्या है हमारे पास दिया गया, बी के लिए दो है, तो यहाँ लिखेंगे हम दो ज़रब, ई के लिए क्या है, ई के लिए पाँच है, पाँच ब्रैकेट क्लोज करेंगे, उसके बाद तकसीम की अलामत है तो तकसीम लिखेंगे, फिर ब्रैकेट लेंगे, फिर सी ज़रब डी जमा ए जमा बी, तो सी के लिए क्या दिया गया है तीन, यहाँ लेंगे हम तीन ज़रब डी के लिए है चार, यहाँ लेंगे चार जमा ए के लिए एक है, फिर जमा बी के लिए दो है, और इसको हम सॉल्व कर लेंगे। ब्रैकेट पहले सॉल्व करते हैं, पाँच दूनी दस, तकसीम का तकसीम, यहाँ पे चार तिया बारह, बारह और एक तेरह, तेरह और दो पंद्रह, ये आ गया पंद्रह बराबर कितना, यहाँ पे दस तकसीम पंद्रह बराबर कितना, तो दस आएगा ऊपर और पंद्रह आएगा नीचे। इस तरह हम अगर कसर बनाएं तो हमें ये सवालात को हल करने में आसानी हो जाती है। अब इसको हम क्या करेंगे, तकसीम कर देंगे। पाँच से पाँच के पहाड़े में दस आता है, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, हमारे पास में आ गया दो बटे तीन बराबर। अब दो किसे जाहिर करता है, दो जाहिर करता है बी को और तीन जाहिर करता है सी को। जवाब आएगा इसका बी बटे सी। बी बटे सी हमारे पास में ऑप्शन नंबर तीन है। ऑप्शन नंबर तीन का दायरा हम अच्छे तरीके से फिल करेंगे। पांचवा सवाल है, एक isharati zaban में ज़ारा को ज़रा, दावा को दवा और रावा को किस तरह लिखा जाएगा। देखिए ज़ारा, क्या क्या करा गया इसको, ज़रा, ज़रा, यानी ये बीच का अलिफ हटा दिए। दूसरा था दावा में क्या किए, दवा, यानी ये बीच का अलिफ हटा दिए। उसके बाद तीसरा क्या है, रावा, तो यहाँ पे बीच का ये जो अलिफ है ये हटा देंगे, रवा, रवा हमारे पास में ऑप्शन नंबर दो में मौजूद है, तो ऑप्शन नंबर दो का दायरा हम अच्छे तरीके से फिल करेंगे। छठा सवाल है, एक isharati zaban में सातारा को सतारा, बाजार को बाजार, तो राजन को किस तरह करेंगे। देखिए पहले देखते हैं, सा ता रा, सातारा को क्या करें, सतार, सतार, सतारा, यानी यहाँ का ये अलिफ को कट किया गया। उसके बाद क्या है, बाजार, बा, बाजार को क्या किया गया, बाजार, बाजार, यानी ये अलिफ को कट किया गया। फिर इसके बाद तीसरा क्या है, राजन, अलिफ कट कर देंगे तो ये हो जाएगा रजन, रजन, रजन हमारे पास में ऑप्शन नंबर एक में मौजूद है। ऑप्शन नंबर एक का दायरा हम अच्छे तरीके से फिल करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक isharati zaban में कुत्ते को बिल्ली कहा जाए, बिल्ली को शेर कहा जाए, शेर को हाथी कहा जाए, हाथी को खरगोश कहा जाए, तो जंगल का राजा कौन होगा। अब जंगल का राजा होता है शेर, है क्या नहीं। अब शेर को यहाँ पे क्या कहा गया, डायरेक्ट इतनी चीज़ों पर ध्यान नहीं लगाना, हमने मेन मुद्दे पर जाएंगे। तो शेर को क्या कहा गया, शेर को हाथी कहा गया, शेर बराबर हाथी हो गया। तो ऑप्शन में हमको हाथी ढूंढना है, हाथी हमारे पास में ऑप्शन नंबर चार में है, तो ऑप्शन नंबर चार का दायरा हम अच्छे तरीके से फिल करेंगे, क्योंकि जंगल का राजा शेर होता है और शेर को हाथी कहा गया, तो अब जंगल का राजा कौन हो गया, हाथी हो गया।
आठवां सवाल है, एक isharati zaban में हुरूफ के बदले दूसरे हुरूफ इस्तेमाल किए गए हैं। पेन इस लफ्ज़ को क्यू बी ओ, देखिए ये पेन को क्या लिखा इसने, पी ए एन, पेन को इसने लिखा क्यू बी ओ। उसके बाद में ईट, ईट को इसने लिखा ई ए टी, ईट को लिखा एफ बी यू। उसके बाद में मैन को इसने लिखा एम ई एन, मैन को इसने लिखा है N F O, N F O. लिखा जाए तो इसी isharati zaban में F R Y, F R Y fry यानी किस, किस तरह लिखेंगे। अब देखते हैं पहले इसमें क्या ताल्लुक है। P A N Q B O, P Q, P के बाद में आया क्यू, ए के बाद में आया बी और एन के बाद में आया O, P Q A B N O, उसके बाद वाला लफ्ज़ लिया। ई के बाद में ई एफ, ए के बाद में ए बी, टी के बाद T U, M N E F N O, यानी उसके बाद वाला वर्ड लिया। तो एफ के बाद में आता है E, E F G, sorry G आता है, एफ के बाद में जी, आर के बाद में P Q R S, R S, Y के बाद में Z, G S Z, G S Z हमारे पास में, जी एस जेड हमारे पास में ऑप्शन नंबर तीन है। तो ऑप्शन नंबर तीन का दायरा हम अच्छे तरीके से फिल करेंगे। सेकंड लास्ट क्वेश्चन है आज का। एक isharati zaban में फूल के लिए खुशबू, शमा के लिए रोशनी इस्तेमाल होता है, तो बताइए सूरज के लिए क्या इस्तेमाल होगा। यहाँ देखिए फूल की पहचान जो है वो खुशबू से है, शमा की पहचान रोशनी से है, तो सूरज की पहचान किस चीज़ से है? सैयारा नहीं, ताबनाक नहीं, गर्मी, हाँ सूरज जो है गर्मी के लिए फेमस है, सूरज गर्मी के लिए फेमस है, तो हम सूरज के लिए गर्मी का इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शन नंबर तीन का दायरा हम अच्छे तरीके से फिल करेंगे। आज का लास्ट क्वेश्चन है, एक isharati zaban में गफ्फार को गफ्फार, सितार को सततार कहा जाए तो वक्कार को किस तरह लिखा जाएगा। यानी यहाँ पे क्या किया उसने, ये गफ्फार जो है, ये गफ्फार में इसने क्या किया, गैन का जो फे है, फिर ये फे और ये फे, फे को उसने दो बार ले लिया। उसके बाद में सितार में भी ऐसी किया उसने, सितार में क्या किया, सीन को ते को तीन, तीन बार लिया, सीन ते ते ते, यहाँ पे देखिए ते ते और ते, इस तरह तीन बार लिया। तो उसने क्या पूछा हमसे, वकार पूछा, वकार किस तरह लिखेंगे, तो यहाँ पे दो दूसरा वर्ड को रिपीट कर रहा है दो बार, तो यहाँ पे काफ को रिपीट करेंगे, वाफ काफ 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 फिर अलिफ, ये काफ काफ और काफ अलिफ, तीन बार काफ आना चाहिए, तीन बार काफ ऑप्शन नंबर तीन में मौजूद है, तो ऑप्शन नंबर तीन का दायरा हम अच्छे तरीके से फिल करेंगे। इसके बाद में कुछ मश्की सवाल आते हैं जो आपको हल करने हैं और उसके आंसर इसी वीडियो के आखिरी में दिए गए हैं, आप उसे नोटिफाई कीजिए।